Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों 26 जुलाई को re result आने के बाद में कट ऑफ थोड़ी सी डाउन जाएगी। तो ये खुशी की बात है कि जहाँ पर पहले 655 पर स्टूडेंट का सिलेक्शन हो रहा था जनरल कैटेगरी का, वहाँ अभी 651 पर सिलेक्शन हो जाएगा। अभी मैं आपको यहाँ इस वीडियो में कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताऊँगा कि कितने marks category wise round wise cut off रह सकती है। First round, second round, third round, mop up round और stray vacancy round, इनमें all india quota की क्या कैटेगरी वाइज कट ऑफ रह सकती है Round wise, इसके बारे में हम यहाँ चर्चा करेंगे। उससे पहले हम यहाँ एक बात कर लेते हैं कि ये जो नुकसान हुआ है कैंडिडेट्स को, हम यहाँ पर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की बात कर रहे हैं, तो जो कैंडिडेट को नुकसान हुआ है उसमें जनरल कैटेगरी के लिए 650 वाले कैंडिडेट से लेकर के 650 वाले और 651 वाले दो ही कैंडिडेट को ज्यादा नुकसान हुआ है इसमें, ये क्वेश्चन का ग्रेस मार्क्स मिलने से, बोनस मार्क्स मिलने से इन दो मार्क्स वाले कैंडिडेट को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। जिसके पहले 650 थे उसको बोनस मिलने के बाद में 655 हुए थे, और जिनके पहले 651 थे बोनस मिलने के बाद में 656 हुए थे, तो इन कैंडिडेट को सबसे ज्यादा नुकसान हो गया है। और इनको नुकसान होने से जहाँ 655 कट ऑफ हम मान रहे थे वहाँ पर अभी 651 कट ऑफ रह गई है, यानी कि यहाँ पर 3-4 मार्क्स कट ऑफ डाउन आ चुकी है यहाँ पर। तो देख लेते हैं क्या category wise round wise cut off रहती है नंबर ऑफ सीट्स के according. हाँ, अभी तक नंबर ऑफ सीट्स डिक्लेयर नहीं हुई है इस साल के लिए, कितनी सीटें इंक्रीज हो रही हैं। फिर एक अनुमान के साथ मैं आपको बता देता हूँ कि ये कितनी कैटेगरी वाइज कट ऑफ रह सकती है यहाँ पर। तो कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अभी जल्द ही Counselling स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं, all india quota के लिए, state quota के लिए और ayush वेटनरी के लिए बुक अवेलेबल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक है। इन बुक की खासियत यह है कि जो all india quota की बुक है उसमें all india quota 15%, AIIMS, JIPMER, ESIC, DU, IP और Deemed University, Central Pool Quota सभी के बारे में इसमें समझा रखा है। इसमें कैटेगरी वाइज कट ऑफ भी दे रखी है प्रीवियस ईयर की, Round wise कट ऑफ भी दे रखी है, जिससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि पिछले कितनी रैंक पर कॉलेज मिली थी, अब की बार उस रैंक पर कौन सा कॉलेज मिल रहा है। हालाँकि मार्क्स तो इस बार इसमें हाँ, आप Idea नहीं लगा सकते, लेकिन ऑल इंडिया रैंक उसमें जो दी गई है उससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है। चॉइस लिस्ट दी गई है 2024 के लिए कि आपको कैसे कॉलेज वाइज चॉइस करनी है, इसमें कैसे प्रायोरिटी देनी है, कौन सी कॉलेज को पहले प्रायोरिटी देनी है, कौन सी कॉलेज को बाद में प्रायोरिटी देनी है इसमें। इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड क्या क्या हैं, Counselling प्रोसेस क्या है, सभी के बारे में इस बुक में अच्छी तरह से समझा रखा है। मैं सोचता हूँ ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इस प्रकार से चॉइस लिस्ट दी गई है, आ, इसी प्रकार से ये फ्लो चार्ट के थ्रू समझाया गया है Counselling प्रोसेस के बारे में। ऐसे ही state quota की बुक में ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। स्टेट वाइज कट ऑफ दी गई है, स्टेट का अलग अलग प्रोसेस होता है वो समझाया गया है Counselling का। इसके बाद में कट ऑफ क्या रही थी, क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर, स्टेट में कैसे आप चॉइस फिल करेंगे उसके बारे में समझाया गया है। ऐसे ही ayush वेटनरी की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल हैं। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शन तीनों बुक्स के मिल जाएंगे, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की कैटेगरी वाइज ये रिजल्ट 26 जुलाई को आने के बाद में। तो देखो इसमें जो डाउन होगी कट ऑफ वो सबसे ज्यादा कट ऑफ यूआर कैटेगरी में डाउन होगी। जहां पहले हम कट ऑफ मान रहे थे इसमें 655 मान रहे थे, वहां लास्ट कट ऑफ इसकी 651 आ जाएगी। अभी एक बार Round wise cutoff देख लेते हैं। तो first round में जो कट ऑफ रहने की पॉसिबिलिटी है वो यूआर कैटेगरी की 658 कट ऑफ रहने की पॉसिबिलिटी है यहाँ पर first round की मैं बात कर रहा हूं। इसके बाद में ईडब्ल्यूएस की first round में 654 कट ऑफ रह सकती है first round में। इसके बाद में first round में ओबीसी कैटेगरी की 657 कट ऑफ रह सकती है यहाँ पर। SC कैटेगरी की बात करें तो 573 और एसटी कैटेगरी 532 कट ऑफ रह सकती है first round के लिए। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, फिर भी अगर seat बढ़ती है तो थोड़ा सा अप डाउन हो जाएगा इसमें। अब second राउंड की अगर हम बात करते हैं तो यूआर कैटेगरी में second राउंड में 653 कट ऑफ रह सकती है। देखो फर्स्ट से second राउंड में ज्यादा डिफरेंस आता है यहाँ पर, लेकिन second से थर्ड राउंड में ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है और थर्ड राउंड से स्ट्रे में भी ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है यहाँ पर। तो second राउंड में ईडब्ल्यूएस की 650 कट ऑफ रह सकती है, ओबीसी की 652 कट ऑफ रह सकती है, SC की 558 रह सकती है और एसटी कैटेगरी की 527 कट ऑफ रह सकती है यहां पर एसटी कैटेगरी की। अब हम बात करें थर्ड राउंड की। थर्ड राउंड में 652 कट ऑफ रह सकती है यूआर कैटेगरी की 652। मैंने आपको कहा है कि इसमें ज्यादा अंतर नहीं होता है second से थर्ड में। अब ईडब्ल्यूएस की 649 कट ऑफ रह सकती है थर्ड राउंड में, ओबीसी की 652 कट ऑफ रह सकती है, SC की 555 कट ऑफ रह सकती है और एसटी की 515 कट ऑफ रह सकती है थर्ड राउंड में। तो ये थर्ड राउंड की कट ऑफ रह सकती है। स्ट्रे की बात करें जो लास्ट राउंड होता है उस लास्ट राउंड में 651 कट ऑफ रहने की पॉसिबिलिटी है यूआर कैटेगरी। अब मैं आपको यहां पर बता दूं कि 651 के सभी कैंडिडेट्स को सीट्स नहीं मिलेगी ऐसा माना जा रहा है, क्योंकि 651 में काफी सारी रैंक्स हैं और इन रैंक के अकॉर्डिंग सभी 651 के कैंडिडेट को seat मिलने की पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन 652 के सभी कैंडिडेट को seat मिल जाएगी। 652 के सभी कैंडिडेट को seat मिल जाएगी यहां पर, 651 के कुछ कैंडिडेट को seat मिलेगी यहां पर।
ऐसे ही हम बात करते हैं स्ट्रे में ईडब्ल्यूएस की तो 648 के कैंडिडेट्स को यहाँ seat मिल जाएँगी, ओबीसी में 651 को सीट्स मिल जाएँगी। ओबीसी की ही, ओबीसी की भी यही कहानी है, यूआर की तरह 651 के सभी कैंडिडेट्स को सीट्स यहाँ नहीं मिलने की पॉसिबिलिटी है, लेकिन 652 के सभी कैंडिडेट्स को seat मिलने की पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। तो ये कट ऑफ डाउन आ चुकी है। SC category 548 last cut off रह सकती है और एसटी कैटेगरी 508 कट ऑफ रह सकती है। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, Round wise कट ऑफ। तो आप इससे अपना Idea लगा सकते हैं कि इतनी कट ऑफ जा सकती है। फिर भी seat कितनी इंक्रीज होती है उसके मुताबिक देखा जाएगा। अगर ज्यादा seat इंक्रीज होती है तो 651 के सभी कैंडिडेट को सीट्स मिल जाएगी और कम होती हैं तो हो सकता है 651 के कैंडिडेट को seat ना मिले, 652 के सभी कैंडिडेट को seat मिल जाएगी। तो इस प्रकार से ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है result आने के बाद में। और result आने के बाद में फिर से बता देता हूं, उन कैंडिडेट को फायदा हुआ है जिनके पहले 652 थे, 653 थे, 654 थे और अभी भी उनके माइनस करने के बाद में 652, 653, 654 हो गए हैं। तो ऐसे कैंडिडेट को तो फायदा है, लेकिन जनरल कैटेगरी के 650 और 651 कैंडिडेट्स वाले को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। इतनी ही सीटें ये इनमें आगे बढ़ गई हैं। तो ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जो मैंने आपको बता दिया है। 651 में 25,000 रैंक आ रही है और हम सोच रहे हैं कि 25,500 तक इस बार सिलेक्शन हो सकता है। अगर सीटें बढ़ गई तो 26,000 पर भी सिलेक्शन हो सकता है। तो ये मैंने आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ बता दी है, Round wise कट ऑफ भी बता दी है। बाकी अपडेट के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।